हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Glance Academy पर। फ्रेंड्स, मैं निशु। आज हम पढ़ेंगे RO/ARO के PYQ previous year question paper, जिसमें हम पढ़ेंगे आज का Environment है हमारा। आइए स्टार्ट करते हैं। पहले हम Environment में 2000 मतलब 2021 से लेकर 2010 तक का पूरा प्री पढ़ेंगे, उसके बाद मेंस पढ़ेंगे। अगर आपको इसकी PDF परचेज करनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक WhatsApp नंबर दिया हुआ है, इस पर आप जो है मैसेज करके PDF को परचेज कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। 2021 के प्री में पहला क्वेश्चन क्या है? तो मोनोक्लाइमेक्स एकल चरम सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो एफ ई क्लेमेंट्स जो है इन्होंने मोनोक्लाइमेक्स का प्रतिपादन किया है। किसी क्षेत्र के समुदायों के अनुक्रमण की अंतिम अवस्था को क्या कहते हैं? क्लाइमेक्स समुदाय या क्लाइमेक्स कहते हैं। समुदायों के अनुक्रमण या सक्सेशन की अवस्था को क्या कहते हैं? तो सेरे कहते हैं। क्या कहते हैं? सेरे कहते हैं। तो ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है, आपका फैक्ट याद रखिएगा। वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो 1980 में पारित किया गया। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब आया? तो ये भी 1986 में आया था। वन आपका 80 में आता है, पर्यावरण आपका 86 में आता है। वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1981 में आता है। जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब आता है? तो ये आपका 1974 में आता है। ये चारों ही बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद होने चाहिए। कहीं भी आप मेंस लिख रहे हैं उसमें भी कोट करने के लिए आपको पता होना चाहिए। नदी का जल प्रदूषण मापा जाता है। नदी का जल प्रदूषण किससे मापा जाता है? तो जल में घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा से मापा जाता है कि कितनी ऑक्सीजन नदी में है। देखते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? बीओडी, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। जैविक ऑक्सीजन मांग की परिभाषा हम देख लेते हैं। तो ऑक्सीजन की वह मात्रा जो जल में कार्बनिक पदार्थों के जैव रासायनिक अपघटन के लिए आवश्यक है उसे हम क्या कहते हैं? बीओडी कहते हैं। तो आपका नदी जल का प्रदूषण किससे मापा जाता है? बीओडी से मा, मापा जाता है। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, घटते उत्पादकता के क्रम में अधोलिखित में से कौन सा पारि पारितंत्र क्रम सही है? तो घटते हुए हमें लिखना है कि सबसे बड़ा कौन है, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा। तो हम देखते हैं पारितंत्र में सबसे ज़्यादा मैंग किसका आता है उत्पादकता में? तो मैंग्रोव का आता है। उसके बाद आपका घास का मैदान, फिर झील और सबसे लास्ट में आपका सागर आएगा। अगला हम देखते हैं कि धूपगढ़ चोटी किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? तो धूपगढ़ चोटी जो है किसके रा, मतलब किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? तो ये आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। सतपुड़ा का विस्तार जो है पश्चिम में राजपीपला पहाड़ी से प्रारंभ होकर महादेव मैकाल पहाड़ियों के रूप में छोटा नागपुर के पश्चिमी सीमा तक जाती है। तो सतपुड़ा का विस्तार कहाँ कहाँ है? पश्चिम में आपका राजपीपला पहाड़ी से लेकर हमारा छोटा नागपुर के पश्चिम सीमा तक यह जाती है। उसमें महादेव पहाड़ी, मैकाल पहाड़ी भी आती है। तो धूपगढ़ जो है सर्वोच्च चोटी है किसकी? महादेव की सर्वोच्च चोटी धूपगढ़ होती है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है ज्योग्राफी के लिए।
कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है एमपी के दो जिलों मांडला और बालाघाट में स्थित है। पूछा गया क्वेश्चन है कि आपका कान्हा राष्ट्र कान्हा जो है राष्ट्रीय उद्यान किन जिलों में विस्तृत है एमपी के? तो मंडला और बालाघाट में विस्तृत है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये आपका एमपी में है। एमपी के किस जिले में है? तो उमरिया जिले में स्थित है। माधव राष्ट्रीय उद्यान भी आपका एमपी के शिवपुर जिले में स्थित है। अगला हम देखेंगे कि भारत में जैव विविधता हॉटस्पॉट के बारे में। तो पश्चिमी घाट टोटल भारत में चार जो हैं आपके हॉटस्पॉट हैं, जैव विविधता हॉटस्पॉट कौन कौन से हैं देख लेते हैं। तो पहला है आपका पश्चिमी घाट, दूसरा है आपका इंडो बर्मा क्षेत्र, तीसरा है आपका हिमालयी क्षेत्र, चौथा है आपका सुंडालैंड जिसे हम निकोबार द्वीप समूह भी इसमें शामिल शामिल है। तो हम देखते हैं भारत में टोटल चार हॉट स्पॉट हैं, कौन कौन से? पश्चिमी घाट, इंडो बर्मा क्षेत्र, हिमालयी क्षेत्र, सुंडालैंड जिसमें आपका निकोबार द्वीप समूह भी शामिल है। तो याद रखिएगा, बहुत ही बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगला हम देखेंगे 2017 का प्री राष्ट्रीय उद्यान दिया हुआ, दूसरे तरफ राज्य दिया हुआ, देखते कौन सा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है। तो इतांकी राष्ट्रीय उद्यान आपका नागालैंड में स्थित है, बेतला राष्ट्रीय उद्यान आपका झारखंड में स्थित है, सिरोही राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो मणिपुर में, और गोइंदी कहाँ पे है? तो ये तमिलनाडु में है। अगला क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी का सर्वाधिक बृहद पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो पृथ्वी पर आपका सबसे ज़्यादा बृहद पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा पाया जाता है? तो ये आपका जैवमंडल है। जैवमंडल में ही तीनों घटक आपके शामिल है, जिसमें आपका जैविक घटक आ जाएगा, अजैविक घटक आ जाएगा, ऊर्जा, ये सभी किससे संबंधित है? तो जैवमंडल के अंतर्गत ही ये तीनों आते हैं। अगला हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, पारिस्थितिकी तंत्र के संदर्भ में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए हुए हैं, देखते हैं। स्वपोषी या स्वपोषण स्तर पर उत्पादन को प्राथमिक उत्पादकता कहते हैं। द्वितीय उत्पादकता का संदर्भ होता है कि परपोषी या विषम पोषण स्तर के उत्पादन से है। तो ये आपका दोनों ही स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन थे पारिस्थितिकी के बारे में, आप देख लीजिएगा, इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य पोषण स्तर में स्थानांतरण के समय क्या होती है? तो ये जो है घटती जाती है। जैसे आपका एक पोषण स्तर से मान लीजिए पहले उत्पादक होता है, उत्पादक, फिर आपका प्रथम उपभोक्ता होता है, कौन? फर्स्ट उपभोक्ता, फिर आपका सेकंड उपभोक्ता होता है। तो ऐसे हम देखेंगे, मान लीजिए उत्पादक को हमने एक हज़ार ऊर्जा दिया, तो उत्पादक क्या करता है, ये केवल इसका दस परसेंट ऊर्जा ही दूसरे को शेयर करता है। तो टोटल ये हंड्रेड पर हंड्रेड ऊर्जा किसको शेयर किया? फर्स्ट उपभोक्ता को। और फर्स्ट वाला किसे शेयर करेगा?
तो सेकंड वाले को सेकंड अब इसका कितना देगा, तो 90 परसेंट खुद एब्जॉर्ब कर लेता है, सिर्फ 10 परसेंट आगे देता है, तो ये इसका 10 परसेंट। इस वजह से हम देखेंगे पहले एक हज़ार था, फिर सौ हो गया, फिर जो है दस बचा, आगे ये और भी कम होता चले जाएगा। इस वजह से हमारा जो है ऊर्जा जो है कम होता जाता है, क्योंकि जो जिसके पास एक हज़ार रुपये होता है वो नौ सौ खुद खर्च करता है, फिर सौ रुपये दूसरे वाले को देता है, फिर वो जो दूसरा वाला है वो नब्बे प्रतिशत खुद खर्च करता है और दस परसेंट फिर दूसरे को देता है। तो इस तरह से हम देखेंगे कि ऊर्जा का एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में जाने पे ऊर्जा क्या होती है, तो घटती जाती है। ये इंपॉर्टेंट है, आपको स्टेटमेंट वाइज भी देता है। जैसे आप यहाँ पे हम देख सकते हैं कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्थानांतरण एक दिशा होता है, एक ही क्रम में होता है। इस स्थानांतरण में ऊर्जा का जो होता है क्या होता है, ह्रास होता है। देख सकें, देख लिए आप कैसे ह्रास होता है। इसे जो है रेमंड लिंडमैन ने दस प्रतिशत का नियम भी कहा है। दस प्रतिशत का कैसे कि नाइन्टी परसेंट तो खुद एब्जॉर्ब कर लेता है जो जिसको मिलती है ऊर्जा, फिर वो दस प्रतिशत आगे ट्रांसफ़र करता जाता है। ऐसे सभी का होता है। इस वजह से इसे लिंडमैन ने क्या कहा कि दस प्रतिशत ऊर्जा का नियम कहा है। अगला हम देखेंगे किस प्रकार के वनों में अधिकतम पादप विविधता पाई जाती है। तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में जो है आपका अधिकतम पादप विविधता पाई जाती है। नोट देख लेते हैं। भूमध्य रेखा के दक्षिण या उत्तर में लगभग 28 डिग्री के भीतर पाए जाने वाले वनों को क्या कहते हैं, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहते हैं। ये वन पादप तथा प्राणियों के विकास एवं वृद्धि के लिए अनुकूलतम दशाएं प्रदान करता है, क्योंकि इसमें वर्ष भर उच्च वर्षा होती है और तापमान भी उच्च रहता है इसका। तो इस तरह से आपका भूमध्य सागर रेखा पे जो भी आपके उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है वो बहुत ही अनुकूलतम दशाएं पैदा करते हैं। किसके लिए, तो अधिकतम पादप जैव विविधता के लिए। सबसे ज़्यादा जैव विविधता भी उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में ही पाई जाती है। अगला हम देखेंगे 2016 का प्री का री एग्जाम। भारत का ओशनिक नेशनल पार्क स्थित है, कहाँ स्थित है, तो ये कच्छ गुजरात में स्थित है। सुंदरबन के बारे में हम थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं। तो सुंदरबन भारत के पश्चिम बंगाल राज्य के दक्षिण भाग में गंगा नदी के सुंदरबन डेल्टा के क्षेत्र में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। यहाँ पे जो है बाघ को संरक्षित किया गया है और बायोस्फीयर क्षेत्र भी ये आपका क्या है, सुंदरबन डेल्टा है। तो सुंदरबन डेल्टा आपका राष्ट्रीय उद्यान भी है, बाघ संरक्षित क्षेत्र भी है, बायोस्फीयर क्षेत्र भी है, तो याद रखिएगा। अब हम देखेंगे चिल्का के बारे में। चिल्का झील जो है आपका भारत की सबसे बड़ी झील है। कैसी झील है, तो लेगून झील है ये, और ये कहाँ पे है, तो उड़ीसा में स्थित है। अगला क्वेश्चन है हमारा सेकंड, जीवाश्मी ईंधनों में एकमात्र ऊर्जा का चरम स्रोत क्या है, तो ये आपका सूर्य है। पारिस्थितिकी तंत्र को प्रेरक बल होता है। पारिस्थितिकी तंत्र का प्रेरक बल क्या होता है, तो ये आपका सौर ऊर्जा होता है। सौर ऊर्जा के कारण ही जीव समुदाय पर समुदाय विकास कर पाते हैं। जीव समुदाय जो है विकास कर पाते हैं, क्यों, क्योंकि सौर ऊर्जा की वजह से।
अगला हम देखेंगे रामसर सम्मेलन के बारे में। रामसर सम्मेलन संबंधित है, किससे संबंधित है? तो आर्द्र भूमि संरक्षण से ये संबंधित है। यह एक अंतर सरकारी संधि है रामसर सम्मेलन। 2 फरवरी 1971 में इसमें हस्ताक्षर करके रामसर कन्वेंशन बनाया गया। इंडिया जो है रामसर कन्वेंशन में कब शामिल होता है? तो उन्नीस सौ बयासी में शामिल होता है। 2 फरवरी को जो है आर्द्र भूमि संरक्षण दिवस, आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को मनाया जाता है। 2021 की थीम क्या थी रामसर कन्वेंशन की? तो आर्द्र भूमि और जल इसकी जो थी थीम थी। अगला हम देखेंगे राष्ट्रीय वनीकरण एवं पारिस्थितिकी विकास बोर्ड की स्थापना भारत सरकार द्वारा कब की गई? तो यह उन्नीस सौ बानवे में की गई थी एन ए ई बी की स्थापना। भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय हरित हरित अधिकरण एन जी टी की स्थापना कब की गई है? तो भारत सरकार ने एन जी टी की स्थापना कब की है? तो 2010 में आपका एन जी टी की स्थापना की गई है। वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये आपका देहरादून में स्थित है। कब स्थापित हुआ? तो 1906 में स्थापित हुआ। वन अनुसंधान संस्थान का पहले नाम क्या था? तो इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट इसका पहले नाम रखा गया था। अब क्या है आपका? अब आपका वन अनुसंधान संस्थान है। 2016 का प्री हम देखेंगे। राष्ट्रीय उद्यानों को कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है। तो जिम कार्बेट आपका कब बना? 1936 में। कान्हा जो है, कान्हा की स्थापना 1955 में, कांजीरंगा की स्थापना 1974 में, साइलेंट वैली की स्थापना आपका 1980 में। तो ये कालक्रमानुसार व्यवस्थित हमें करना था। देखते हैं अगला क्वेश्चन, पारिस्थितिकी पदछाप की के माप की इकाई क्या है? पारिस्थितिकी पदछाप या इकोलॉजिकल फुटप्रिंट जिसे कहते हैं, उसकी इकाई क्या है मापने की? तो भूमंडलीय हेक्टेयर जो है इसकी इकाई है मापने की। एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि को क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी पद छाप कहते हैं या इकोलॉजिकल फुटप्रिंट इसी को कहते हैं। अगला हम देखते हैं छत्तीसगढ़ में स्थित इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान। छत्तीसगढ़ में क्या स्थित है? तो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान आपका कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ में स्थित है। कर्नाटक में जो है अंशी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। झारखंड में आपका बेतला राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। महाराष्ट्र में जो है गुगामल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। अगला हम देखते हैं जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र और दूसरी तरफ आपके राज्य, कौन सा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र किस राज्य में मिलता है? तो सिमलीपाल जो है कहाँ पे है? उड़ीसा में है। दिहांग दिबांग आपका अरुणाचल में है। नोकरेक जो है आपका मेघालय में है। कोल्ड डेजर्ट जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला हम देखते हैं भीतरकनिका गरान के बारे में। ओडिशा में ब्रह्म ब्राह्मणी और वैतरणी नदियों के मध्य महानदी डेल्टा क्षेत्र में अवस्थित है। क्या अवस्थित है? भीतरकनिका गरान स्थित है। यह मैंग्रोव वनों के लिए बहुत प्रसिद्ध है। कौन? भीतरकनिका गरान। भीतरकनिका राष्ट्रीय पार्क में खारे पानी के मगरमच्छ तथा ओलिव रिडले कछुआ भी पाया जाता है। तो ओलिव रिडले कछुआ कहाँ पाया जाता है? उड़ीसा में पाया जाता है।
तो ये मगरमच्छ और किसके लिए प्रसिद्ध है आपका भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान? तो ऑलिव रिडले कछुआ और मगरमच्छ के लिए। ये कहाँ पाए जाते हैं, किस पानी में? तो खारे पानी में पाए जाते हैं। अगला हम देखते हैं, यूनेस्को ने जुलाई 2016 में भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया था? तो 2016 में जो है कंचनजंगा, जिसको हम खंगचेंग जोंगा भी राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं, उसको जो है 2016 में यूनेस्को ने शामिल किया था। 2016 में ही यूनेस्को ने बिहार के नालंदा महाविहार, चंडीगढ़ के कैपिटल कॉम्प्लेक्स को जो है विश्व धरोहर स्थल शामिल किया था। तो ये आपका याद रखने वाली बात है कि यूनेस्को ने कंचनजंगा को कब शामिल किया? 2016 में। बिहार के नालंदा, चंडीगढ़ के कैपिटल कॉम्प्लेक्स को भी इसी टाइम 2016 में ही शामिल किया था। अगला है हमारा, भारत में कितने विश्व धरोहर स्थल हैं? तो टोटल अभी बयालीस विश्व विश्व धरोहर स्थल हैं। अब हम देखेंगे 2014 का प्री। कौन जैव निम्नीकरण है? तो प्राकृतिक रबड़ जो है आपका जैव निम्नीकरण है, डाइजेस्टेबल हो जाती है, मतलब ये इसका विघटन हो जाता है। कौन सी गैस ओजोन परत के ह्रास के लिए उत्तरदायी है? तो ओजोन परत का ह्रास किस गैस से होता है? तो ये है आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसे हम क्या कहते हैं, सीएफसी कहते हैं। देखते हैं थोड़ा सा इसके बारे में। ओजोन परत ओजोन परत जो है समताप मंडल के निचले भाग में 15 से लेकर 35 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है। सामान्यतः 20 से 35 किलोमीटर के बीच इसकी सांद्रता सर्वाधिक होती है। तो सांद्रता सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा ओजोन कहाँ पाई जाती है? तो 20 से लेकर 35 किलोमीटर के बीच में पाई जाती है। ओजोन परत की मोटाई मापने की इकाई क्या है? तो ओजोन परत की मोटाई हम किससे मापते हैं? तो ये आपका डॉब्सन से मापते हैं। श्रीनगर में ओजोन परत की मोटाई सबसे अधिक और त्रिवेंद्रम में जो है सबसे कम है। श्रीनगर में आपका ओजोन परत की मोटाई सबसे अधिक है और त्रिवेंद्रम में सबसे कम है। अगला हम देखते हैं, प्रतिशतता के आधार पर वायुमंडल में कौन सी गैस सर्वाधिक पाई जाती है? तो प्रतिशतता के आधार पर आपका वायुमंडल में सर्वाधिक गैस जो है नाइट्रोजन पाई जाती है। कितनी पाई जाती है? तो 78 प्रतिशत पाई जाती है। ऑक्सीजन, उसके बाद जो है ऑक्सीजन पाई जाती है 21.93 प्रतिशत। उस थर्ड नंबर पे आपका आर्गन आती है 0.93 प्रतिशत और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है। कितनी प्रतिशत? तो 0.03 प्रतिशत। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, nitrogen, oxygen, argon, carbon dioxide, इसका यही क्रम भी है। तो 78 प्रतिशत नाइट्रोजन और ऑक्सीजन 21, आर्गन 0.93 और कार्बन डाइऑक्साइड 0.03 परसेंट। अगला हम देखेंगे किस कार्य में पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है। तो लकड़ी काटने में जो है जो है आपका पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ जाता है, जबकि वन रोपण, वन को लगाना, सामाजिक वानिकी करना आदि पारिस्थितिकी संतुलन बनाते हैं, मतलब पारिस्थितिकी में संतुलन बनाए रखते हैं।
अगला है हमारा पारिस्थितिकी किसके बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करता है? तो जीव और वातावरण के बीच जो है आपका पारिस्थितिकी पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करता है। पारिस्थितिकी को सर्वप्रथम परिभाषित और विस्तृत अध्ययन करने का श्रेय किसे जाता है? तो अर्नेस्ट हैकल को जो है आपका पारिस्थितिकी को सर्वप्रथम परिभाषित और विस्तृत करने का अध्ययन करने का श्रेय जाता है। अगला हम देखते हैं, मृदा क्षरण को रोका जा सकता है। किससे रोका जाता है मृदा क्षरण को? तो वन लगा के या वन रोपण करके जो है आपका मृदा क्षरण रोका जा सकता है। लखनऊ जिले की लखनऊ जिले की सीमा किस जिले की सीमा से स्पर्श करती है? मतलब किस जिले की सीमा को स्पर्श करती है? तो देखते हैं, हरदोई, सीतापुर, बाराबंकी, रायबरेली तथा उन्नाव को जो है लखनऊ की सीमा टच करती है, जबकि बलिया से इसकी सीमा टच नहीं करती या नहीं लगती है। अगला है हमारा, कौन सी झील विश्व धरोहर स्थल है? तो क्रोएशिया की प्लिटविस झील जो है आपका विश्व धरोहर स्थल है। यह कब बनी थी? तो उन्नीस सौ उन्यासी में बनी थी। एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है? तो सतत विकास से संबंधित है आपका एजेंडा 21। ये कब आता है एजेंडा 21? तो उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में आयोजित पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान जो है एजेंडा 21 को लाया गया था। इसी में जो है बान <clears throat> रियो जी रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी शिखर सम्मेलन में ही आपका यूएन ट्रिपल सी भी आया था। यह एक गैर बाध्यकारी योजना है। अगला हम देखेंगे 2013 का प्री। आकाश नीला दिखाई पड़ता है क्योंकि नीले प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। आकाश नीला क्यों दिखाई देता है? क्योंकि इसका प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। अब हम जरा हम नोट देख लेते हैं कि जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल तथा अन्य पदार्थों के अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं, इनके द्वारा जो है प्रकाश सभी दिशाओं में प्रसारित हो जाता है। इसको जो है प्रकाश का प्रकीर्णन कहा जाता है। इस वजह से आपका नीले रंग का प्रकाश सबसे ज़्यादा दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि नीले रंग का प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। अब हम देखेंगे लाल रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन जो होता है सबसे कम होता है। प्रदूषण युक्त वायुमंडल को किसके द्वारा स्वच्छ किया जाता है? तो वर्षा के द्वारा जो है आपका प्रदूषण युक्त वायुमंडल को स्वच्छ किया जाता है। जैसा दिल्ली में आपका बहुत ज़्यादा स्मॉग हो जाता है जब पराली जलती है और जब आपका दिवाली का टाइम आता है तो यहाँ पे जो है आर्टिफिशियल रेनिंग करवाई जाती है, तो उसमें क्या होता है आपका वायुमंडल थोड़ा सा साफ हो जाता है। मतलब देखते हैं अगला, कौन सा एक कौन सा एक पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने में मदद करता है? तो वन रोपण, वर्षा जल का प्रबंधन, जैव भार, जैवमंडल भंडार, ये सभी जो है आपका पारिस्थितिकी संतुलन बनाए में रखने में मदद करते हैं। अगला है हमारा, भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? तो 1986 में आपका भारत में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित हुआ। 19 नवंबर उन्नीस सौ 19 नवंबर 1986 से यह संपूर्ण देश में लागू हो जाता है। यह अधिनियम जो है आपका भोपाल गैस त्रासदी के बाद लाया गया था। यह अधिनियम किस त्रासदी के बाद लाया गया? तो भोपाल गैस त्रासदी के बाद लाया गया। अब यह भोपाल गैस त्रासदी कब हुई तो आप ज़रूर बताइएगा, और इसमें कौन सी गैस जो है फैल जाने से प्रॉब्लम हुई थी ये भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कौन सा सामाजिक संरक्षण कार्यक्रम है, देखते हैं हम कौन सा जो है सामाजिक संरक्षण कार्यक्रम है। तो आम आदमी बीमा योजना, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, असंगठित वर्कर्स सामाजिक सुरक्षा योजना अधिनियम 2008 में ये लाया गया था आपका असंगठित वर्कर्स सामाजिक सुरक्षा अधिनियम। ये सभी किससे संबंधित हैं? तो सामाजिक संरक्षण कार्यक्रम से संबंधित हैं। अगला हम देख लेते हैं नोट, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना जो है आपका, ये सामाजिक संरक्षण से संबंधित न होकर किससे संबंधित है? तो बेरोजगारी उन्मूलन कार्यक्रम से संबंधित है। मतलब इससे बेरोजगारी को दूर किया जाए कुछ लोगों को रोजगार प्रदान करके। जबकि अन्य योजनाएं किससे संबंधित? तो सामाजिक संरक्षण से संबंधित हैं। देखते हैं सिक्स नंबर को, किसका संबंध पर्यावरणीय सुरक्षा से है? तो धारणीय विकास का संबंध जो है आपका किससे है? पर्यावरण सुरक्षा से है। और किसका किसका है? तो वातानुकूलन, कागज के थैलियों का प्रयोग, ये सभी से जो होता है आपका पर्यावरण सुरक्षा होती है। जबकि गरीबी का संबंध इस पर्यावरण से डायरेक्ट नहीं है। ठीक है, अगला हम देखेंगे 2010 का प्री का री एग्जाम। सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र या इकोसिस्टम किसका है? तो महासागर या सामुद्रिक क्षेत्र का सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र है। स्थायी पे फोकस करिएगा कि स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र सबसे ज़्यादा किसका है? तो महासागर या सामुद्रिक क्षेत्र का। भारत का अंटार्कटिक और समुद्री अध्ययन केंद्र अवस्थित है, कहाँ स्थित है? तो ये आपका गोवा में स्थित है। 25 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को प्रेमचंद पांडे ने इसकी स्थापना की थी। अगला हम देखेंगे, यह भूगर्भ विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत आता है, कार्यरत है मतलब। भारत का अंटार्कटिक शोध संस्थान कौन सा है? तो ये आपका मैत्री है। कौन सा? मैत्री। यह कब स्थापित हुआ था ये भी जरूर बताइएगा। हरित गृह प्रभाव मुख्यतः घटित होता है, कब घटित होता है? तो ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड के कारण गठित मतलब घटित होता है। हरित गृह प्रभाव को ही हम क्या कहते हैं? ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। इसमें और कौन कौन सी गैस पाई जाती है? तो मीथेन के साथ नाइट्रस ऑक्साइड भी पाई जाती है। सबसे ज़्यादा आपका कार्बन डाइऑक्साइड होती है, उसके बाद मीथेन, फिर नाइट्रस ऑक्साइड। एक क्षेत्र के प्रारोहण में समयांतर क्रमबद्ध परिवर्तन को क्या कहते हैं? अनुक्रमण कहते हैं। तो इसके बारे में हम जरा देख लेते हैं। इसके वातावरण में परिवर्तन के कारण पहले जीवों के स्थान पर, जो पहले जीव थे उसके स्थान पर जब नए जीव आ जाते हैं, नया समुदाय स्थापित हो जाता है, इसे हम क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी अनुक्रमण करते हैं। अनुक्रमण एक दीर्घकालीन प्रक्रिया है जिसके अंतिम चरण में एक स्थायी समुदाय या स्थायी चरम समुदाय की स्थापना होती है।
तो ये थोड़ा सा आप फैक्ट कम करके हम कॉन्सेप्ट कहेंगे, उसको तैयार करेंगे तभी आप सक्सेशन को बता सकते हैं, अनुक्रमण को बता सकते हैं, सेरे को बता सकते हैं पर्यावरण में। ये तीनों चारों ही आपके स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। 2010 का अब हम प्री देखेंगे। कौन सा एक वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य करता है? तो लाइकेन जो है आपका वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का कार्य करता है। लाइकेन के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो मृदा निर्माण की प्रक्रिया में यह लाइकेन सहायक होता है। थैलोफाइट वनस्पति है जो कवक तथा शैवाल दोनों से मिलकर बनता है। तो लाइकेन किससे मिलकर बनता है? कवक और शैवाल से मिलकर बनता है। ये कैसी वनस्पति है? तो थैलोफाइट समूह की वनस्पति है। अगला हम देखेंगे मोबाइल तथा ऑटोमोबाइल्स ने भारतीय मोबाइल तथा ऑटोमोबाइल ने भारतीयों, विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के सामाजिक जीवन में निम्न निम्न में से किसके संबंध में क्रांति ला दी है? तो कौन कौन सा जो है मोबाइल या ऑटोमोबाइल ने, यू कहे आपका परिवहन और मोबाइल ने किस तरीके से मानव, ग्रामीण मानव के जीवन में परिवर्तन लाया है? तो देखते हैं हम लोगों के लोगों के आवागमन के संबंध में, लोगों के जुड़ाव के संबंध में, एक दूसरे से संपर्क बढ़ाने में, लोगों के संवेदनशीलता के संबंध में कि एक क्षेत्र की जो समस्या है दूसरे क्षेत्र को पता चल रही है, ये सब किसके कारण हुआ? आधुनिक प्रौद्योगिकी के कारण ये विकसित हुआ है। तो ये आपका इम्पोर्टेंट है, ये आपका जनरल नॉलेज के बेस पे है। अगला हम देखेंगे कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न करता है? तो हाइड्रोजन जो है आपका सबसे कम पर्यावरण प्रदूषण उत्पन्न करता है। तो ये आपका रहा आज का इकोनॉमी का पूरा, सॉरी Environment का पूरा प्री का कंप्लीट हो गया। अब हम अगले वीडियो में करेंगे मेंस का सेक्शन। आपको कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगर PDF आपको परचेज करनी हो तो आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक WhatsApp नंबर दिया गया है, उस पर आप मैसेज करके PDF को परचेज कर सकते हैं। Thank you for watching friend.